हेलो एब्रिवन दिस इस अरुन और स्वागत है आपका इस वीडियो सीरीज में जिसमें हम डेरिविटिप्स स्टार्ट करें तो सबसे पहले डेरिविटिप्स की होता क्या है उसकी डेफिनिशन देख लेते हैं और सप्पोस ऐसके एक फंक्शन, यहां पिदेखिये एक आपका एक डेल वयलिट्ट्फ फंक्शन ाए तो मैंने आपको पहले बताया तरव यह पान इक रिडियेल अगर suppose f आपका एक real value function है और a आपका कोई भी point उसकी domain में तो f का derivative किसी point a पर इस तरह define होता है limit h tends to 0 f of a plus h minus f of a upon h ओके प्रुबर बट limit exist होनी चाहिए तभी derivative define है अगर उस function की limit exist नहीं करती उस point पर तो उसका derivative भी नहीं exist करता है है नहीं find कर सकते हैं ठीक है और derivative को हम किस तरह notation करते हैं suppose y is equal to fx आपका एक function है clear अब मुझे इसका derivative का representation बता रहा हूं आपको कैसे denote करते हैं तो पहला representation आता है आपका f-x तो यह आपका हो गया representation of fx इसको बलते है derivative of f-x यह आप लिखते हो कभी कभी कभाद d upon dx of fx और यह फिर fx तो आपका y है तो dy upon dx भी लिख देते हूं ठीक है यह तो आपका generalize है अब मैं x is equal to a की बात करूं तो आप denote करते हो f-a इस form में आप f-a लिखते हो अगर आप ऐसे लगए तो d upon dx of fx यहां पर आप line किसते हो at x is equal to a इस तरह है और इसको कैसे लगते हो dy upon dx at x is equal to a तो यह आपके तीन notations हुए derivative के derivative को ही differentiation बोलते हैं आप ओके अब देखिए अगर मैं actual formula की बात करूं तो derivative को जो actual formula है वो यह होता है आपका f-a is equal to limit x tends to a f-f-a upon x-a provided limit exist यह आपका actual formula होता है derivative का जब मैं आपको derivative का geometrical interpretation बता हुँआ तो आपको वहाँ से समझ आ जाएगा कि यह formula कैसे आया सारा slope का concept है और tangent का concept है वो बाद में देखेंगे फिलाल यह आपका actual formula होता है अब मैं आपको बताऊंगा यह जो आपने formula पड़ा limit h tends to 0 f-a plus h-a upon h यह कैसे आया यह इसी से आया देखिए इसकी limit exist करती है मतलब इसकी left hand limit और right hand limit equal होंगी है ना तो मैं दोनों limit निकाल के equal कर देता हूं है ना तो left hand limit को equal कर दूंगो मैं right hand limit के okay left hand limit निकाल देता हूं limit x tends to a है तो x tends to a minus fx minus fa upon x minus a equal limit x tends to a plus a plus क्यों है right hand limit निकाल रहा हूं fx minus fa upon x minus a clear okay अब अब इसको convert करते हैं हम h के form में limit h tends to 0 x की जगे लखेंगे a minus h f of a minus h minus f of a upon x की जगे लखेंगे a minus h h और minus a पहले से चल रहा है is equal to limit h tends to 0 fx की लखेंगे f of a plus h minus f of a upon a की जगे लखेंगे x की लखेंगे a plus h minus a ठीक है यह a cancel हो जाएंगे आपस में यह a और यह a भी cancel हो जाएंगे तो यह आपका बच्चे का left hand limit limit h tends to 0 f of a minus h minus f of a upon minus h और यह आपका बच्चे का limit h tends to 0 f of a plus h minus f of a upon h आच यह आपका left hand limit और right hand limit यह आपकी equal है equal ही होंगी आपकी क्योंकि provided है कि limit exist करेगे तो equal होगी और जब limit exist करती है तो left hand limit और right hand limit की जो होती है वो ही इसकी values होती है जो हम लेके चलने question यह अमने सीका ना limit में तो basically यह दोनों value यह किसके equal जाएंगे इस limit के limit x tends to a f x minus f a upon x minus a ठीक है तो बस यह left hand limit है यह right hand limit है इसको मैंने इसके equal लिख दिया तो यह आपका formula बन गया यह मैंने बताया actual formula और यह वाला formula जो आपका first page में definition में दिया है limit h tends to 0 f of a plus h minus f a upon h और इसी formula को first principle भी बोलते हूँ okay questions देख लेते हैं कैसे करते हैं solve तो देखिए derivative निकालना है इसका तो f x आपको क्या गिवन है सबसे पहले f x एक्स एक्स गिवन है वी नो डेट यह आपका यह किसको लोगा यहां पर लिख दो एफ डेश एक है तो वी नो डेट लिक देना एफ डेश ए एफ डेश ए हमारा क्या होता है लिमिट है एच फिस जीरो एफ ओफ एफ प्लस एच माइनस f ओफ ए अपन है यह फोर्मॉला होता है अब इस फोर्मॉला में किस कि पढ़ दी एक एफ है चाहिए हमें और एक एफ एफ एप्लस एच चाहिए है ना तो f निकाल लेता है यह यहाँ पर 10 है तो f10 f10 क्या हो जाएगा x की येकर रिकना है 10, 10 square minus 2, 100 minus 2, this is equal to 98, अब निकलना है next, a plus h, f of a plus h, a अपका 10, तो f of 10 plus h, x square minus 2, 10 plus h square minus 2, तो ये आपका वजाएगा 10 square plus h square, स्क्राइब करेंगे इसको यहां पर पूट कर देंगे 98 आगी एफ की वेल्यू और यहां पर पूट करेंगे तो अपना अंसर है कि लिमिट एच गेंटेंज के निन दा क्या अपन अपऊना जा वर सिविमिट और यहां से यहां से पूट हेचंप्स टी स्विट यहां से पूट tiny अपर में कैए हो अब देखें गए नाईटिए सथैंटेंट कैंसल और यहां से लिमिट एच टेंट्स टू जीरो एज wrestling यह common आ रहा है, यह common ले लिया और अंदर बच्चे का h plus 20 upon h, h से h cancel हो जाएगा, finally अब यहाँ पर h की जिरीव पूट कर सकता हूं, तो answer आगा 20, इस तरह हम solve करते हैं, बस formula आना चाहिए, है ना, अब इसका derivative question number 2, derivative में कलना है, 99x का, x is equal to 100 पर, तो a की value देरा की 100 है ना, और f of fx देरा का है 99x, और f of a, f 100 क्या होगा है यहाँ पर, 99 into 100, which is equal to 99, 100, f of a plus h, तो f of 100, 100 plus h, क्या होगा है, x के लिए करना है 100 plus h, तो यह जागा 99 into 100 plus h, solve कर देते हैं, 99, 100 plus 99 h, बस formula में यह value put कर देते हैं, formula क्या होगा है, f dash a is equal to f of a plus h minus f of a upon h, f of a plus h क्या है आपका 99, 100 plus 99 h minus f of a क्या है आपका 99, 100 upon h, h, ok, 99, 100 से 99, 100 cancel, 99 h, यहाँ पर limit भी चल दा, sorry, limit भी लिखेंगे, limit x tends, sorry, h tends to 0, यहाँ पर भी आईगी limit h tends to 0, उसके बाद यह function, अब देखिए, limit h tends to 0, यह बच्चे गा 99 h upon h, अब h से h को cancel कर देंगे, और limit यहाँ पर कोई h नहीं वजा तो इसका answer जागा 99, simple, यह आपका आगया, यह क्या है 99, f dash a, और यह क्या है 100, f dash 100 आया, तो f dash 100 को क्या बोलते हैं, derivative of f at x is equal to 100, तो इस प्रकार के simple से question होते है, question number 3 वहती easy question है, यह आपको home park है, कीजिए, simple सा question है, okay, तो इस वीडियो में बस इतना ही, next video में आपको पता हूँगा, first principle का formula फिर से, और उस पे विश्ट कोस कोशन, okay, तो कोई भी doubt होता है, आपको comment बस में लिखिए, और आपको, अगर कोई और queries आती है, तो description में जाके, आपको whatsapp group का link मिलेगा, और telegram group का link मिलेगा, उसे जोन कीजिए, questions पूछिए, और अच्छे से पढ़ते रहे हैं, धन्यवाद,